बोलेवुड आक्टर बॉबी देवल ने एनिमल के साथ जुस तरेके से धमाकेदार कमबाक किया है उन्हें देखने के बाद फैंस तो उनकी तारीफ करते नहीं थोक रहे हैं एनिमल में रनबीर कपूर के साथ बॉबी देवल नज़र आए लेकिन बिना एक डालग बोले बॉबी देवल ने जो इमिज बनाई है जो फैंस के दिलों में खाश जग़ बनाई है उसके बाद तो हर कोई बॉबी देवल के बारे में बाते कर रहा है बॉबी देवल इस फिल प्रकाश कौर का फिल्म एनिमल को लेकर रियक्शन क्या था। इसके साथ ही बॉबी दोल ने ये भी बताया कि उनके बेटे आरिमन और धरम देवल बॉलिवुड में कब डेब्यू करने वाले हैं। हाला कि जब उन्होंने ये अनाउंस्मेंट किया है तो उनके बेटों को लेकर फांस में जो है वो एकसाइटमेंट बहुत जादा बढ़ गई है। चोटे वाला भी सिर्फ 11 साल का है। वो 3-4 साल के बाद बॉलिवुड में आने का सोचेंगे और एंट्री करेंगे। बॉबी देओल के खुलासे के बाद बी टाउन में इसको लेकर काफी जादा बाते हो रही है क्योंकि बॉबी देओल और सनी देओल की तरह उनके बेटे भी बॉलिवुड में धहमाल मचाने के लिए बिलकुल तयार है। बॉबी देओल ने लंबे टाइम के बाद एनिमल के साथ बॉक्स ओफिस पर तगड़ा कलेक्शन तो किया ही। इसके साथ ही फान्स के दिलों में भी एक खाज जगा बनाई। बॉबी देओल का करेक्टर इस फिल्म के अंदर नेगेटिव भले ही हो। लेकिन बिना एक डायलोग बोले बॉबी देओल को फैस इतना जादा पसंद कर रहे है। कि वो चाहते हैं कि बॉबी देओल इस तरीके की एक दो फिल्मे और करें क्योंकि बॉबी देओल को एक बार फिर से वो बड़ी स्क्रीन पर देखने के लिए बेहर्द एकसाइटिट है। अब बॉबी देओल का करियर तो चमक पड़ा है इसके साथ ही उन्होंने अपने बेटों के बॉलिवू डेबियो को लेकर भी जो खुला सा किया है। उसके बाद तो सोशल मीडिया पर फैस के बीच एकसाइटमेंट देखते ही बनता है। अगर आपने फिल्मी बीच को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए।